नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Everything with archana में। आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और खुशी से रहिए, अच्छे से पढ़ाई करिए। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। ये जो वीडियो है आप लोग के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप Paramedical कोर्स कर रहे हैं, operation theatre technician का कोर्स कर रहे हैं, जिसे हम लोग ot technician के नाम से जानते हैं, तो ot technician का कोर्स कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए ये question paper बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये 2021 यानी previous year के एग्ज़ाम का question paper है। अगर आप भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का तैयारी कर लिए हैं, जॉब की तलाश में हैं, तो आपको इस तरह के क्वेश्चंस को फेस करना ही पड़ेगा। और ये ओटी वालों के लिए बहुत ज़्यादा ही अच्छा पेपर है, आप लोग को एक हिंट मिल जाएगा, आइडिया। तो इस question paper को भी स्टार्ट करते हैं ज़्यादा देर नहीं करते हुए। तो, तो हमारा पहला क्वेश्चन है, what will be the pulse pressure for a blood pressure reading of 130 by eighty M M H G. यानी किसी व्यक्ति का अगर 130 सिस्टोलिक और diastolic 80 M M H G blood pressure है तो उसका पल्स प्रेशर कितना होगा। तो 130 माइनस 80 कर दीजिएगा तो प्ल-, पल्स प्रेशर आपका निकल जाएगा। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें से जो सेकंड हमारा ऑप्शन है वो राइट आंसर है, यानी कि 50 एम एम एच जी। ठीक है, तो इसी तरह जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को सारे सॉल्व करेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन हैं तो बहुत लॉन्ग वीडियो हो जाएगा। तो इसी तरह से सॉल्व करते हुए आगे चलते हैं। अब हमारा सेकंड क्वेश्चन है, to what pressure and endotracheal tube, जिसे ईटी ट्यूब कहा जाता है, must be inflated to produce an adequate seal between the cuff and the wall of the trachea. यानी हमारे ट्रैकिया में इंडोट्रैकियल ट्यूब को इंसर्ट करते हैं तो वहाँ पे कितना प्रेशर हम लोग अप्लाई करेंगे कि वो जो है वहाँ फिक्स हो जाए, ठीक है, अच्छे से इन्फ्लेट हो जाए, फिक्स हो जाए। तो इसमें हमारा चार ऑप्शन दिया गया है, जिसमें फोर्थ ऑप्शन जो है एटी, eighteen M M H G जो हमारा है, अठारह एम एम एच जी, ये हमारा राइट आंसर है। अब हमारा थर्ड क्वेश्चन है, in a thyroidectomy a loop retractor retracts the, यानी कि थायराइड की, अ, सर्जरी जब होती है थायराइड रिमूव करने के लिए, तो उसमें लूप रिट्रैक्टर जो है किस लिए यूज होता है, किसको रिट्रैक्ट करने के लिए। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें थर्ड ऑप्शन जो है राइट आंसर है स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड मसल, ये इसका राइट आंसर है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which method should be use to open the airway in case of suspected C spine injury. यानी किसी को स्पाइनल इंजरी हुई है, वो भी सर्वाइकल, तो सी स्पाइन इंजरी है, ठीक है, तो उस टाइम में एयरवे को ओपन करने के लिए किस मेथड का यूज। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है जॉ थ्रस्ट मेथड, ये हमारा राइट आंसर है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the force maintaining primary structure of a protein is called, यानी कि जो प्रोटीन का स्ट्रक्चर होता है उसे कौन सा फोर्स जो है उसको जो है उसका स्ट्रक्चर को मेंटेन किए रखता है, ठीक है। तो वो हमारे इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है पेप्टाइड बॉन्ड्स, वो राइट आंसर है, क्योंकि प्रोटीन को जो है पेप्टाइड बॉन्ड से बाइंड किए रखते हैं।
इसके बाद अब हमारा नेक्स्ट है the primary cause of depletion of ozone is the presence of in the atmosphere is, यानी कि सबसे मेन कारण क्या है, ओजोन परत जो हमारा है, ठीक है, वो डे बाय डे क्या हो रहा है, वो एकदम ख़त्म होते जा रहा है, उसमें कमी होते जा रही है, ठीक है। तो वो क्यों हो रहा है, हमारे एटमॉस्फेयर में ऐसा क्या है जिसके कारण ये जो है ख़त्म होते जा रहा है, ठीक है, कम होते जा रहा है। तो इसका राइट आंसर है फर्स्ट ऑप्शन जो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, ठीक है। तो ये जो हमारा C F C S chlorofluorocarbons वो इसका राइट आंसर है, क्योंकि आजकल इतना ज़्यादा एसी वगैरह का रेफ्रिजरेटर का यूज होता है जिससे कि ये गैस जो है निकलती है, जिसके कारण जो ओजोन परत है वो दिन प दिन डिप्लीट होते जा रही है। इसके बाद हमारा when is national earth day celebrated, यानी कि राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, नेशनल अर्थ डे। तो इसका राइट जो हमारा आंसर है वो फोर्थ ऑप्शन है ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल, यानी बाईस अप्रैल को हमारा नेशनल अर्थ डे सेलिब्रेट किया जाता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is known as laughing gas. तो इसमें पूछ रहा है कि लाफिंग गैस के नाम से कौन सा गैस जाना जाता है। तो इसमें हमारा राइट आंसर है फोर्थ ऑप्शन एन टू ओ, यानी नाइट्रस ऑक्साइड जो है लाफिंग गैस के नाम से जाना जाता है। अब हमारा what is the colour of nitrous oxide gas cylinder, यानी कि जो हमारा नाइट्रस ऑक्साइड का सिलेंडर होता है, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड एक गैस है, उसका जो सिलेंडर है जिसमें वो पैक रहता है उसका कलर कैसा होता है। तो इसका जो कलर है वो ब्लू होता है, यानी फोर्थ जो ऑप्शन है वो राइट आंसर है ब्लू। इसके बाद हमारा है एल्डोस्टेरोन रेगुलेट्स, यानी एल्डोस्टेरोन जो है उसका क्या काम है किडनी में, ठीक है। तो इसका काम है कि यूरिन को कंसंट्रेट करना, ठीक है, यानी सेकंड ऑप्शन जो है राइट आंसर है, यानी एल्डोस्टेरोन का काम है यूरिन को कंसंट्रेट करना, यानी ये रिस्पॉन्सिबल होता है यूरिन कंसंट्रेशन के लिए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है an intravenous solution of 0.45% sodium chloride is, यानी एन एस का जो आता है हमारा, ठीक है, उसमें हमारा नॉर्मल सलाइन जिसमें सोडियम क्लोराइड होता है, तो सोडियम क्लोराइड अगर 0.45 के कंसंट्रेशन में होगा तो वो सॉल्यूशन कैसा होगा। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें राइट आंसर है फर्स्ट, यानी कि हाइपोटोनिक सॉल्यूशन, ठीक है, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन है हमारा 0.45% नॉर्मल सेलाइन, जिसे हम लोग एन एस भी कहते हैं, सोडियम क्लोराइड भी कहते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है a habitat is home to many organisms and destroying a habitat affects, यानी कि ऐसा इसमें पूछ रहा है कि एक हैबिटेट है, ठीक है, जो कि बहुत सारे ऑर्गेनिज्म के लिए उनका आवास है, उनका घर है, और वही क्या करता है कि उनके आवास पे अफेक्ट डालता है, डिस्ट्रॉय करता है, ठीक है। तो वो हमारा जो है राइट आंसर है बायोडाइवर्सिटी, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन जो है राइट आंसर है बायोडाइवर्सिटी।
अब हमारा which is an intrinsic risk factor that places the client at risk for pressure ulcers, यानी कि कौन सा ऐसा रिस्क फैक्टर है, इंट्रिंसिक रिस्क फैक्टर जो कि किसी भी पर्सन को प्रेशर अल्सर के रिस्क में डाल सकता है। तो वो हमारा इसमें जो थर्ड ऑप्शन है इम्पेयर्ड टिश्यू परफ्यूज़न, वो राइट आंसर है। ठीक है, टिश्यू परफ्यूज़न के केस में हमारा जो है प्रेशर अल्सर हो सकता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the instrument use to retract the skin edges, blood vessels, nerves and abdominal wall is, यानी कि कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि रिट्रैक्शन के लिए यूज होता है, वो भी किसके रिट्रैक्शन के लिए, तो स्किन एजेज के लिए, ब्लड वेजल्स के लिए, नर्व्स के लिए, एब्डोमिनल वॉल के लिए। तो इसमें हमारा थर्ड ऑप्शन राइट आंसर है लेंगेनबैक रिट्रैक्टर। रिट्रैक्टर तो बहुत होते हैं, जर्नी होते हैं, डॉयंस होते हैं, डीवर होते हैं, लेकिन उसमें हमारा लैंगेनबैक जो है वो बेस्ट माना जाता है इसके लिए। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the pollutant standard index is related to, यानी पॉल्यूटेंट स्टैंडर्ड इंडेक्स जो है इनमें से किससे रिलेटेड है, ठीक है, किससे संबंध रखता है। तो इन चार ऑप्शन में से जो पहला हमारा ऑप्शन है यानी एयर पॉल्यूशन, वो हमारा जुड़ा हुआ है, तो राइट आंसर है एयर पॉल्यूशन। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what mixture of gases is used in general anaesthesia, यानी जनरल एनेस्थीसिया जिसमें पेशेंट को पूरी तरह से बेहोश किया जाता है तो उसमें किस गैस का मिक्सचर यूज किया जाता है। इसमें थर्ड ऑप्शन जो है राइट आंसर यानी ऑक्सीजन और नाइट्रस ऑक्साइड के मिक्सचर को यूज करते हैं जनरल एनेस्थीसिया के टाइम में। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है when the environment protection act came into force in India, यानी कब भारत में इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आया, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर है फोर्थ ऑप्शन यानी 1986 में, ठीक है। अब अगला सवाल है व्हाट इज़ कैप्नोमेट्री, यानी कैप्नोमेट्री का क्या काम है, ठीक है। तो इसमें सेकंड जो ऑप्शन है वो राइट आंसर है the measurement of end tidal C O two, यानी कार्बन डाइऑक्साइड के मेजरमेंट के लिए हम लोग कैप्नोमेट्री का यूज करते हैं, ठीक है, जिसे हम लोग कैप्नोस्टेट भी कहते हैं। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉलकैल्सीफेरॉल इज सिंथेसाइज्ड इन, जिसका राइट आंसर है फोर्थ ऑप्शन स्किन। ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो कॉल कैल्सीफेरॉल जो है वो विटामिन डी थ्री के नाम से भी जाना जाता है। विटामिन डी थ्री जो है स्किन में, यानी कि कोई भी विटामिन डी जो है वो हमारी स्किन में ही होता है, ठीक है। तो ये हमारा जो क्वेश्चन था इसका राइट आंसर है स्किन। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not considered a portal of entry for bacteria, यानी इसमें से कौन सा रास्ता जो है वो बैक्टीरिया के एंट्री के लिए नहीं कंसीडर किया जाता है, ठीक है। तो इसमें हमारे आई के थ्रू भी एंटर कर जाएगा, मुंह से भी कर जाएगा, नोज से भी कर जाएगा, लेकिन स्किन के ऊपर वो बैठा रहता है नहीं, स्किन में कोई कट वगैरह होगा तब जाके वो अंदर एंटर करेगा। तो इंटैक्ट स्किन जो है हमारा फर्स्ट ऑप्शन वो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है lactam lactim interconversion is an example of, यानी लैक्टम लैक्टिम इंटरकन्वर्जन जो है इसका कौन सा बेस्ट एग्जाम्पल है, ठीक है, यानी टॉटोमेरिज्म का जो है ये एग्जाम्पल है, ठीक है, टॉटोमेरिज्म। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है थर्ड ऑप्शन राइट आंसर है, टॉटोमेरिज्म का जो है ये एग्जाम्पल है लैक्टम लैक्टिम इंटरकन्वर्जन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of immunity occurs when a person is given an injection of immune serum, यानी इम्यून सीरम का अगर किसी को इंजेक्शन दिया जाता है तो वो किस टाइप का इम्यूनिटी उसके बॉडी में है उस टाइम जो है वो वो पाता है, ठीक है। तो इसमें जो हमारा है अगर जो नेचुरली वो बाई बर्थ पाया है तो वो तो नेचुरल हुआ उसका, लेकिन आर्टिफिशियल क्या जो बाहर से दिया जा रहा है, ठीक है, तो ये इंजेक्शन सीरम जो है वो बाहर से ही तो दिया जा रहा है उसकी इम्यूनिटी के लिए, तो इसीलिए ये हमारा फोर्थ ऑप्शन जो है वो राइट आंसर है, पैसिव आर्टिफिशियल इम्यूनिटी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the colour coding of the bags used in hospitals to dispose of human anatomical waste such as body parts, यानी कि हॉस्पिटल में बहुत सारे डस्टबिन होते हैं जिसमें येलो, ब्लैक, वाइट, ब्लू, ठीक है, रेड, ये सब होते हैं। तो उसमें जो है कौन सा डस्टबिन है जिसमें कि ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट, यानी कि जो भी बॉडी पार्ट्स हैं कटे छटे, जो मान के चलिए किसी का उंगली किसी का पैर, ये सब अगर कट जाता है सर्जरी के टाइम में, कोई ऑर्गन निकलता है, तो उन सभी बॉडी पार्ट्स को कहाँ पे डिस्पोज करेंगे, कहाँ फेंकेंगे, किस डस्टबिन में। तो इसमें हमारा थर्ड ऑप्शन राइट आंसर यानी येलो डस्टबिन, पीले डस्टबिन में उन सभी को डिस्कार्ड करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है sick building syndrome refers to. तो सीक बिल्डिंग सिंड्रोम जो है इसका मतलब क्या है, तो इसमें हमारा सेकंड जो ऑप्शन है वो राइट आंसर इंडोर एयर क्वालिटी। ये किसको रेफर करता है, तो इंडोर एयर क्वालिटी को, ठीक है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following cellular organelles serve as the site of protein synthesis, यानी कि सेल में जो है बहुत सारे ऑर्गेनल्स होते हैं, सेल के अंदर भी बहुत सारे पार्ट हैं, तो उसमें किसका काम है प्रोटीन सिंथेसिस करना, यानी साइट कहाँ है प्रोटीन सिंथेसिस का। तो endoplasmic reticulum third option right answer है। उसमें जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जिसे हम लोग ईआर के नाम से भी जानते हैं, इसमें राइबोसोम होता है जो कि प्रोटीन सिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है in hospitals the waste sharps are disposed of in containers, यानी हॉस्पिटल्स में बहुत सारे डस्टबिन होते हैं, तो उसमें जो शार्प वेस्ट होते हैं, जो नुकीले होते हैं जिससे कट वगैरह लग सकता है हमारे शरीर में, ठीक है, तो वो सारे को किस डस्टबिन में, किस कंटेनर में डिस्कार्ड करेंगे। तो उसमें हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है ब्लू, तो ब्लू डस्टबिन में हम लोग इसको डिस्कार्ड करेंगे। मेनली जो नीडल वगैरह होते हैं उसको हम लोग जो है पंक्चर प्रूफ वाइट कंटेनर में डिस्कार्ड करते हैं, ठीक है। और जो ग्लासेस वगैरह हैं, वाइल वगैरह हैं, तो उन सबको हम लोग ब्लू में करते हैं डिस्कार्ड।
अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following amino acids have an indole ring in their structure. यानी यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से कौन सा एमिनो एसिड के पास जो है इंडोल रिंग होता है। तो थर्ड ऑप्शन जो है ट्रिप्टोफैन, उसमें क्या होता है कि इंडोल रिंग प्रेजेंट होता है इनके स्ट्रक्चर में। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ozone layer provides great benefit to the life on earth. यानी कि कौन सा ओजोन लेयर है जो कि हमारे अर्थ पे जो है बहुत ही बेनिफिशियल साबित होता है, बहुत ही लाभदायक है जीवन के लिए। यानी जो भी जीव जंतु हैं, इंसान है, जी रहे हैं, तो उनके लिए वो जो है बेनिफिशियल है, फ़ायदेमंद है। तो जो सेकंड ऑप्शन है स्ट्रेटोस्फेयर यानी समताप मंडल, ये जो है उस पर ओजोन लेयर होता है, ठीक है, और ये बहुत ज़्यादा ही बेनिफिशियल है लाइफ के लिए। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is an inhalational anaesthetic agent. यानी कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से कौन सा इनहेलेशनल एनेस्थेटिक एजेंट है, ठीक है। तो इसमें हमारा जो हेलोथेन है वो इनहेलेशनल एनेस्थेटिक एजेंट है, जो कि इनहेल करके, ठीक है, यानी जिसको सांस के थ्रू लेंगे, वेपर के फॉर्म में वो चेंज हो जाएगा, ठीक है, वोलाटाइल होते हैं एनेस्थेटिक एजेंट। तो इसमें हमारा हेलोथेन जो है वो है राइट आंसर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैंक खाली स्थान है, the major fat present in adipose tissue. यानी एडिपोज टिश्यू में फैट जो है स्टोर होते हैं, तो उसमें भी सबसे ज़्यादा कौन सा फैट स्टोर होता है। तो इसमें जो सेकंड ऑप्शन है वो राइट आंसर है। तो सेकंड ऑप्शन क्या है, तो tri acyl glycerol, tri acyl glycerol जो है वो इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो इसी तरह अब हम लोग इस वीडियो को एंड करते हैं। और भी कुछ क्वेश्चन है जिसे हम लोग दूसरे वीडियो में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि इस वीडियो में बहुत ज़्यादा ही लॉन्ग हो जाता फिर, ठीक है, तो आप लोग बोर हो जाते। तो अभी के लिए इतना ही। अभी ये सारे क्वेश्चंस को याद करिए, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा ही हेल्पफुल होगा, ठीक है, क्योंकि ये previous year paper का है। तो thank you for watching my video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।